हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं PureDesiReview। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ Finch मूवी का रिव्यू। ये मूवी नवंबर 2021 में रिलीज़ हुई थी। इसे डायरेक्ट किया है Miguel Sapochnik ने। कहानी के मेन पात्र हैं Tom Hanks और इनके किरदार का नाम है Finch. दोस्तों, ये एक post-apocalyptic मूवी है। इस कहानी में ये दिखाया गया है कि सोलर फ्लेयर हमारी धरती की ओजोन परत को डिस्ट्रॉय कर देती है और सोलर स्टॉर्म से निकलने वाली ईएमपी यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स धरती की ऑलमोस्ट हर इलेक्ट्रॉनिक मशीन को ख़राब कर देती है। सोलर रेडिएशन से दुनिया की आबादी खत्म होने की कगार पे है और दुनिया में बस कुछ ही लोग बचे हैं। ऐसे में कहानी की शुरुआत होती है एक इंजीनियर Finch से, जो एक अंडरग्राउंड बिल्डिंग में रहता है। Finch पहले इसी बिल्डिंग में काम करता था और वो उसी जगह को अपना घर बना लेता है, क्योंकि वहाँ पे लाइट और वाटर का सिस्टम अभी भी काम कर रहा है और अंडरग्राउंड होने की वजह से उसे सोलर रेडिएशन से भी प्रोटेक्शन मिल जाता है। यहाँ पे Finch अपने एक हेल्पिंग रोबोट ड्यूई और एक गुडियर नाम के डॉग के साथ रहता है। Finch गुडियर को बहुत प्यार करता है, लेकिन सोलर रेडिएशन की वजह से Finch बीमार हो चुका है, इसलिए वो एक रोबोट बनाता है जो Finch के बाद गुडईयर की देखभाल कर सके। Finch रोज़ अपना सोलर सूट पहन के एक बड़े से ट्रक में खाने की तलाश में निकलता है और बचा खुचा काम का सामान कलेक्ट करके अपने पास जमा करता रहता है। बट एक दिन Finch को पता चलता है कि अगले 24 घंटे में एक सुपर स्टॉर्म आने वाला है और वो पूरे 40 दिन तक बना रहेगा। इस वजह से Finch को वो जगह छोड़नी पड़ती है, क्योंकि उसके पास इतना खाना नहीं होता कि वो 40 दिन तक सर्वाइव कर सके। Finch के पास जितनी भी बुक्स होती हैं वो उन सबको स्कैन करके उसका ऑलमोस्ट सारा डेटा रोबोट की मेमोरी में डाल देता है ताकि रोबोट Finch के बिना भी सर्वाइव कर सके। इसके बाद Finch, ड्यूई, गुडईयर और Finch का रोबोट एक आरवी यानी रिक्रिएशनल व्हीकल में रोड ट्रिप पर निकल पड़ते हैं और उनकी मंजिल होती है सैन फ्रांसिस्को, क्योंकि Finch को लगता है कि सैन फ्रांसिस्को में वो सर्वाइव कर सकते हैं। अभी Finch कुछ ही दूर चला होता है कि एक तूफान उनसे टकरा जाता है और यहाँ पे रोबोट तूफान से बचने में Finch की हेल्प करता है। कहानी के इस पार्ट तक रोबोट का कुछ नाम नहीं होता, तो रोबोट Finch की हेल्प से अपना नाम जेफ रख लेता है। यहाँ से शुरुआत होती है मूवी में इमोशंस की। जेफ धीरे धीरे ह्यूमन इमोशंस को समझने की कोशिश करता है और Finch इस काम में जेफ की हेल्प करता है। अगले दिन जेफ Finch से कहता है कि गुडईयर उसे पसंद नहीं करता, तो इसके जवाब में Finch जेफ को बताता है कि वो अभी तुम पे ट्रस्ट नहीं करता। जब जेफ Finch से पूछता है कि ट्रस्ट क्या होता है, तो Finch उसे अपने पास्ट की एक कहानी सुनाता है और उसे समझाता है कि ट्रस्ट के लिए टीम वर्क की ज़रूरत होती है। तभी Finch की तबीयत ख़राब हो जाती है और उसके मुंह से ब्लड आने लग जाता है, तो Finch समझ जाता है कि अब उसके पास ज़्यादा समय नहीं बचा है। इसके बाद Finch जेफ को गाड़ी चलाना भी सिखा देता है ताकि वो रेस्ट कर सके। लेकिन अगले दिन Finch की तबीयत बहुत ख़राब हो जाती है, तो जेफ उसे लेके दवाई की तलाश में एक सिटी में जाता है। लेकिन जेफ Finch को बिना बताए वहाँ एक हॉस्पिटल में जाता है, तो ड्यूई एक ट्रैप में फंस जाता है और Finch और जेफ वहाँ से बाल बाल बचते हुए आगे निकल जाते हैं।
कुछ दूर जाने पे Finch को पता चलता है कि कोई कार में उनका पीछा कर रहा है तो उनसे बचने के लिए Finch गाड़ी को एक अंडरपास के नीचे छुपा देता है। ऐसा करने से वो अपना पीछा तो छुड़वा लेता है, लेकिन गाड़ी की छत पर लगी सोलर प्लेट टूट जाती है। ये देख के Finch मायूस हो जाता है और सैन फ्रांसिस्को पहुँचने की उम्मीद छोड़ देता है। ऐसे में जेफ Finch को यकीन दिलाता है कि वो कोशिश करे तो सैन फ्रांसिस्को पहुँच सकता है। डायरेक्टर ये दिखाना चाह रहा था कि जेफ अब ह्यूमन इमोशंस को समझने लगा है। तभी वो Finch को उम्मीद दिलाता है, वरना बिना उम्मीद के Finch हार मान चुका था। फिर Finch जेफ को बताता है कि Finch को गुडियर कैसे मिला। इसके बाद तीनों निकल पड़ते हैं आगे के सफ़र पे, जहां अब सैन फ्रांसिस्को सिर्फ 480 माइल ही दूर है। यहाँ पे आके जेफ और Finch को पता चलता है कि उस एरिया में यूवी रेडिएशन बहुत कम है और वहाँ पे ह्यूमन लाइफ पॉसिबल है। तो Finch कई सालों बाद सनलाइट में बाहर निकलता है बिना किसी सोलर सूट के और धूप में चेयर लगा के सन बाथ को एंजॉय करता है। मूवी में यहाँ पे Finch और जेफ के बीच ह्यूमन लाइफ के एक्सपीरियंस के बारे में एक बहुत ही इमोशनल कन्वर्सेशन है। और इसके बाद Finch की डेथ हो जाती है। जेफ Finch का लास्ट राइट्स परफॉर्म करने के बाद गुडियर को लेके गोल्डन गेट ब्रिज पे जाता है और वहाँ पे Finch अपनी और गुडियर की पिक्चर लगा देता है। वहाँ पे जाके उसे पता चलता है कि और लोग भी उस ब्रिज पे आ चुके हैं और जेफ लोगों की तलाश में गुडियर को लेके वहाँ से चला जाता है। इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस मूवी के पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में। दुनिया में ऐसे बहुत ही कम आर्टिस्ट हैं जो ऐसी मूवीज़ में शानदार परफॉर्मेंस दे सकें, क्योंकि पूरी मूवी में Tom Hanks के सिवा कोई और एक्टर नहीं है। ऐसे में पब्लिक को इमोशनली कनेक्ट करना बहुत टफ होता है और इस काम में Tom Hanks माहिर हैं। बहुत ही गजब की एक्टिंग की है Tom Hanks ने। हर सीन बेहद खूबसूरती के साथ निभाया गया है। जहाँ तक बात है जेफ की, तो उसे आवाज़ दी है Caleb Landry Jones ने। दोस्तों, मूवी में एक फेसलेस रोबोट के इमोशंस को दिखाना आसान नहीं होता। रोबोट की बॉडी लैंग्वेज ही उसके इमोशंस का काम करती है। डायरेक्टर और वीएफएक्स टीम ने ये काम बखूबी निभाया है। जेफ के इनोसेंट क्वेश्चंस, उसका हर नई चीज़ को लेकर एक्साइटमेंट, कुछ नया जानने की इच्छा, ये सब बातें उसे बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर बनाती हैं। मूवी के एंड होने पर एक सैडनेस और हैप्पीनेस की मिक्स वाली फीलिंग आती है। सैडनेस की वजह है Finch की डेथ और हैप्पीनेस की वजह है जेफ और गुडियर की बॉन्डिंग। कुछ बातें हैं जो मुझे लगा मूवी में और इम्प्रूव हो सकती थी, जैसे मूवी का पेस थोड़ा स्लो है। मूवी बोरिंग बिल्कुल भी नहीं है, बट पेस थोड़ा स्लो ज़रूर है। ये मूवी थोड़ा मैच्योर ऑडियंस को ही पसंद आएगी, क्योंकि ये एक इमोशनल मूवी है और एक ह्यूमन का एक रोबोट इसलिए बनाना ताकि वो एक डॉग की केयर कर सके, ऐसा टॉपिक हर किसी को पसंद नहीं आता। कुल मिला के ये मूवी एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है Tom Hanks की एक्टिंग का। अगर आपको Tom Hanks पसंद है तो ये मूवी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो दोस्तों, ये था मेरा Finch मूवी का रिव्यू। मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने रिएक्शंस चाहे अच्छे हों या बुरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। अब आपसे मुलाकात होगी किसी दूसरी मूवी के रिव्यू में। तब तक के लिए stay safe and stay healthy.